नमस्कार मित्रों, मैं पंडित akhil shukla, जय महाकाल आयुर्वेद। मैंने एक दो तीन दिन पहले पलाश, सफ़ेद पलाश की माला का, गुड़िया का एक वीडियो डाला था। वो वीडियो के संबंध में बहुत सारे लोगों ने फ़ोन किए, पर वो फ़ोन मैं उठा नहीं पाता हूँ, इसलिए आपकी बातों को मैं जवाब नहीं दे पाया। तो मैं, मैंने सोचा कि एक वीडियो ही डाल दूँ। ये जो माला है, ये माला फेरने की ये थैली है, आप लोग सब जानते हैं। इसमें से ये उंगली को बाहर निकाल के इस उंगली को नहीं लगाते और ऐसे माला को घुमाया जाता है। तो इस माला में विशेषता ये रहती कि ये एक सुमेरु कहते हैं इसके बीच में जो है, और माला मोटे गुड़िया से तैयार, तैयार होना चाहिए। और इसमें ब्रह्मगांठ जैसा मैंने बताया, तो मोटे से पतली की तरफ। ये माला की बात आई कैसे? ये भगवान शिव के गले में जो सर्प की डले हैं, मुंह और एक तरफ पूंछ, ऐसे ही माला होना चाहिए। जाप माला ऐसी होना चाहिए। इसीलिए समुद्र मंथन में भी देखिए, मुंह और पूंछ, पूंछ पतली मुंह बड़ा, बीच में पर्वत और वासुकी नाग। अभी एक वासुकी नाग की बहुत पचास सत्तर फीट लंबा स्केलेटन मिला है कहीं राजस्थान में, उसका नाम ही वासुकी इंडियाना रख दिया नाम, इसका मतलब था यहाँ दुनिया का सबसे बड़ा स्केलेटन मिला है सांप का। पहले तो दूसरी जगह था, पहले तो एनाकोंडा को मानते थे, अब एनाकोंडा पीछे हो गया। हमारे भारत में ही सब कुछ है, हमारे भारत में, बशर्ते पता नहीं लोगों को। तो जैसा हम जानते हैं कि लोग, आप जानते भी होंगे, शुरुआत होती है बड़े गुड़िया से, फिर पीछे जाके मा इसको पार नहीं किया जाता सुमेर को, फिर पलट के फिर पतले गुड़िया से चालू हो जाते हैं। ऐसा क्यों? आपने कभी विचार किया इस बात को कि ऐसा क्यों होता भाई, माला ऐसा क्यों फेरना चाहिए? किसी से पूछा क्या आपने? कोई नहीं बताएगा, फेर तो रहे पर कोई बताएगा नहीं। सबसे पहली बात तो है माला को, भोजन को, पत्नी को और धन को, ये चार चीज़ों को छुपा के रखा जाता है। धर्म को हमेशा बताना, व्याख्यान नहीं करना चाहिए कि हम बहुत बड़े पंडित और हम बहुत बड़े जानकार, ऐसा नहीं बताना चाहिए। धर्म को छुपा के रखना चाहिए, नहीं तो दुश्मनी पैदा होती है। धन, धन को छुपा के रखोगे तो दुश्मनी पैदा हो जाएगी, नहीं आप बता दोगे तो मारने आ जाएंगे लोग। खाने को दूषित हो जाएगा, पत्नी को भी लोगों की निगाह खराब। और धर्म को अगर आप छुपा के नहीं रखा तो देख रहे हो आजकल के जो कथावाचक हैं आपस में कैसे विवाद हो रहे हैं।
है ना? एक दूसरे पे छीटा कसी, ये ये सनातन धर्म का सत्यानाश कर रहे हैं अपने स्वार्थ के लिए, ये नहीं होना चाहिए। ठीक है भाई, किसी ने कुछ बोल दिया तो ठीक है भाई, दूसरे महाराज को क्रोध, संत को कभी क्रोध आता ही नहीं, पहली बात। जो संत है, शांत मतलब ही संत यानी शांत, फिर क्रोध क्यों? क्रोध आ गया मतलब संत नहीं। ये कथावाचक है मित्रों, और इनको आप संत मान के इनके पीछे घूमते हो। और सबसे बड़ा संत है राम। रा और माँ का जाप करिए बैठ के। सभी लोगों ने, सभी संतों ने यही बोला। कबीर तो बोलते थे, हरि मेरे पीछे फिरे कहत कबीर कबीर। मैं नहीं फिरता है हरि के पीछे, हरि फिरता मेरे पीछे। कबीर कबीर कहता कि कहाँ जा रहा कबीर। ऐसी ऐसी भक्ति होना। जबकि कबीर के तो जुलाहा ने, करीम जुलाहा ने पाला था, उनको हाथ में उठा के लाए थे, झाड़ी में पड़े मिले थे, इसलिए उनका नाम है करबीर। हाथ में हुए कर, हाथ यानी कर, करबीर। इतना प्रमाणिक आदमी है ना, उसकी बात भी हम नहीं समझते, फालतू भीड़ लगा के घूमते। अच्छा, बड़े मजे की बात, लोग कहते हैं किसी को हनुमान जी की सिद्धि आ गई, किसी को दुर्गा जी की सिद्धि। अरे हनुमान जी अष्ट अष्ट सिद्ध नौ निधि के दाता, अष्ट सिद्धि जिसके पास है और नौ निधि है जिसके पास, उसको तुम कहाँ से सिद्ध कर लोगे भाई? कृपा हो सकती है। जब हम कोई माला या कोई मंत्र करते हैं तो बजरंग बली का मंत्र करते हैं, ओम श्री हनुमंते नमः का करते हैं, या ओम नमः शिवाय का इस माला से जाप करते हैं। इस सफ़ेद पलाश क्या ब्रह्म वृक्ष होता है मित्रों, बड़ा दुर्लभ चीज़ है और अद्वितीय चीज़ आप कभी करके देखना। हम ये माला बना के देते हैं, बड़े बड़े संत जो लेते हैं, तो कम समय में मन की ये एकाग्र, इसको बोलते हैं मन का, ये जो एक एक घूमता ना गुड़िया, इसलिए मन का, ये मन इसलिए बोलते हैं इसको मन का कि ये मन को एकाग्र करता है, हमारे मन को एकाग्र करता है। इसलिए शुरू शुरू में जिनको भक्ति की मन में जागा है जोश, या जो इस लाइन में आगे बढ़ना चाहता है, तो फिर माला का पहले उपयोग किया जाता है। धीरे धीरे उसका मन जब शांत हो जाता है तो फिर माला को दूर करके फिर अपने मन में ही वो जाप करते रहते हैं, जैसे कि नीम करोली बाबा हुए या दूसरे बड़े बड़े बाबा हुए। तो ये फिर अपने मन बात आपसे करते रहेंगे पर अंदर सब चलता रहेगा, हमने देखे हैं ऐसे। तो ये इसको इसको सफ़ेद पलाश की माला से जब मन का फेरा जाता है तो मंत्र की जल्दी सिद्धि होती है। अब कई लोगों के प्रश्न थे कि गायत्री की सिद्धि नर्मदा में ही क्यों होती, पूछा। देखो भैया, गायत्री ब्रह्मा जी जब गायत्री दे रहे थे तो उनकी पत्नी नहीं आ पाई, किसी कारणवश लेट हो गई।
जो पुष्कर में मंदिर है गायत्री का जहाँ दिया था, और उज्जैन में भी है, कोने में एक मंदिर है, वो गा, वो गायत्री का मंदिर है, उसमें ब्रह्मा जी की गोद में उनकी पुत्री बैठी है। पुत्री की शादी नहीं हुई थी कुंवारी, उनको गायत्री की दीक्षा दी थी। है उज्जैन में, आप कभी ध्यान देंगे, देते तो है नहीं, वो भगवान शंकर के दर्शन करके चले आते हैं। वहाँ एक एक चीज़ें दिव्य हैं, देखा जाए तो, देखने जाए तो वहाँ बहुत सारी चीज़ें हैं, पर कोई ध्यान देता नहीं है ना। देखिए आप जब जाएंगे दूसरी बार तो वहाँ इस चीज़ का ध्यान करिए। तो उनकी बेटी कुंवारी थी और नर्मदा जी भी कुंवारी है, इसलिए जब उसमें आप इतने पानी में बैठ के और मन का गायत्री का जाप करते हैं तो गायत्री फिर जल्दी आशीर्वाद स्वरूप, गायत्री में सब है, पेड़ पौधे वृक्ष संसार की सब चीज़ें गायत्री मंत्र के अंदर समाहित। जो चौबीस अक्षर और जनेऊ के चौबीस धागे, उसके अंदर सब समा गया। इस माला को हम सत्ताईस गुड़िया से इसलिए बनाते हैं, ये एक अट्ठाईस, ये सत्ताईस, तो सात चौको एक सौ आठ, आठ और एक नौ, नौ अंक पूर्ण, नौ के बाद कोई अंक होता ही नहीं, और सात और दो नौ, तो ये भी सत्ताईस दो नौ, और तीन छः और नौ, दुनिया का सबसे बड़ा मैजिक है थ्री सिक्स नाइन, इससे पूरा हो जाता है। तो इस तरह से ये तांत्रिक माला बनती है हर एंगल से। तो वैसे कोई सी भी माला से आप जाप करोगे तो फिर लाभ नहीं मिलता। इसलिए तंत्र की लाइन बड़ी गड़बड़ है, बड़ी कठिन है। आपका शरीर कैसा होना चाहिए, मुंह कहाँ होना चाहिए, दिशाओं का बंधन होना चाहिए, आपका नीचे जिस पे बैठ रहे हो आप वो कैसा होना चाहिए, और माला कैसी होना चाहिए, कितना समय होना चाहिए, दीपक कौन सा जलना चाहिए, ये सब चीज़ें तंत्र में जो तांत्रिक क्रिया की तरफ जो बढ़ते हैं, जानते हैं, वो बात करूंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा। ये छोटा सी बात मैंने आपको बता दी। तो बार बार प्रश्न कर रहे थे, तो ये इससे राम का मंत्र जाप करेंगे, और मंत्र ऐसा होना, जाप होना चाहिए कि एक गुड़िया खत्म हो, जब बीच का गैप छोड़कर राम, फिर दूसरा राम, ऐसे जल्दीबाजी मंत्र में नहीं होती, आराम से, और मन के अंदर सुमिरन होता है राम का, और इधर माला घूमती ऐसे, ये तो उंगली हट जाती है, ऐसे सुमिरन होता है, ये ऐसे घुमाई जाती है इसको। सुमिरन करते करते जब आप एक माला राम की करें, चाहे दो माला, जो भी आपको करना हनुमान जी की करें, तो बहुत जल्दी मंत्र की उनका आशीर्वाद मिलता है। हनुमान जी को कोई सिद्ध नहीं कर सकता, हनुमान जी को सिद्ध करें राम। देखो आप महाभारत में भी सबसे ऊपर झंडा किसका था? हनुमान जी का था। तीन लोगों ने महा आपकी गीता सुनी है, अर्जुन वो भी कृष्ण ही थे, और कृष्ण बोलने वाले, सुनने वाले भी वही, कहने वाले भी वही, सब कुछ वही, जब विराट स्वरूप, और ऊपर एक हनुमान। हनुमान मतलब शिव के स्वरूप और राम भक्ति में लीन। तो वहाँ पे भी हनुमान जी की उपस्थिति ज़रूरी थी। तो बिना राम के कुछ नहीं होता, न गीता होती, न कुछ नहीं होता। इसलिए रामचरितमानस में स्पष्ट लिखा है कि ये साबर मंत्र हैं सरल, आप इनका उपयोग करिए तो आपके सब कष्ट दूर होंगे। भगवान बजरंगबली स्वयं आके कष्ट दूर करते हैं, तो उनका, उनकी आराधना करिए और अपने बढ़िया जितने प्रेम से आप भगवान हनुमान का स्मरण करेंगे तो उतने प्रेम से वो आपकी सहायता करेंगे, करते पक्का है। कोई लेट हो सकता है किसी कारणवश। अच्छा, हनुमान जी के मंदिर में आप जाते हैं तो एक, एक, एक मैं हल्का सा प्रयोग आपको बता देता हूँ, उसको करिए तो आपको जो लाभ मिल रहा है उससे भी बढ़िया लाभ मिलेगा। तो दो पत्ते अकाव के ले लीजिए, सफ़ेद पत्ते दोनों मुंह एक तरफ से देखिए और उसके बीच में एक पीपल का पत्ता रखिए, बीच में डंठल होना चाहिए सब में, पीपल का पत्ता रखिए। राम राम दो जगह इसमें राम लिखना है, पीपल के पत्ते को चंदन से राम लिखना, केसर और चंदन से। राम इस पे पत्ते पे एक पे, फिर राम पीपल के पत्ते पे, और राम राम दो बार, राम राम दो बार, अंतिम पत्ता जो आपका अकाव का आएगा, ऐसे तीन पत्ते को जोड़ के तीन मतलब इक्कीस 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 लेना पड़ेगा आपको तीनों। पीपल का इक्कीस और इक्कीस दूनी बयालीस अकाव के पत्ते। तो दो अकाव के पत्ते के बीच में एक पीपल का पत्ता रख के और ऐसे इक्कीस की माला बना लें या ग्यारह की बना लें, लंबा आपको हो तो। और शनिवार के दिन भगवान को अर्पित करके एक पान उनके मुंह में लगा के पैर पर रख दीजिए। और जो चढ़ता है नैवेद्य, ये आपका नारियल और आपका साउथ नारियल देना है, चोला में आपका झंडा, लंगोट और प्रसाद जो भगवान का प्रसाद है, और एक दीपक घी का आटे का बना के लगा के प्रार्थना करिए। ऐसा चार शनिवार करिए, पक्का आपको आशातीत लाभ मिलेगा, ये मैं पक्का जानता हूँ। तो आप, मैं जो बता रहा हूँ अनावश्यक मत भटकिए, इसको करके देखिए। ये बड़ा अद्वितीय प्रयोग है, चाहे शनि हो, <coughs> चाहे राहु हो, चाहे केतु हो, कोई भी कष्टदायक हो, कष्ट दे रहा हो, वो शांत हो जाएगा और आपका धीरे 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 भगवान हनुमान की कृपा हो जाएगी। वो जो पुच्छी है ना, ऐसा ऐसा पीपल देखिए चौड़ा, और उसके कई पीपल में पुच्छी नहीं होती, पुच्छी हो तो हनुमान ही है वो, दोनों तरफ राम और बीच में हनुमान। और जब करके क्या बताऊंगा अब मैं आपको, जो बताते हैं ये आपको सब आधा अधूरा बताते हैं, कोई लाभ नहीं मिलता आपको। ये करिए, आपको देखिए भगवान बजरंगबली की कृपा जरूर होगी। तो ये छोटी सी बात थी, बार बार आप पूछ रहे थे इसलिए मैंने आपको ये अवगत करा दी। मेरे वीडियो को देख रहे हैं आप, सब्सक्राइब कर रहे हैं, बहुत तारीफ़ करते हैं, आप सबको धन्यवाद मित्रों। ये सब ईश्वर की कृपा है, अपना कोई इसमें ज़्यादा लेना देना नहीं है। जय महाकाल, जय बजरंग दादा, जय श्री राम।